आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि a particle starts from rest move on a circle with its speed increasing at a constant rate ठीक है? मतलब इसका स्पीड जो है एक कांस्टेंट रेट से इंक्रीज कर रहा है और रेस्ट से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है? Find the angle through which मतलब हमको एंगल बताना है find the angle through which it 0.8 metre per second square would have turned by the time its acceleration become 1 metre per second square ठीक है? अच्छा हमको ये देखो, इसमें हमारे पास दो चीज़ें हैं, ठीक है? हमारे पास जब मान लीजिए कि जो हमारे पास किसी बॉडी है हमारे पास, ठीक है, ये हमारे पास बॉडी है, ठीक है, इसमें मान लो कि ये रेडियस इसका आर रेडियस का, ठीक है, अभी इस पार्टिकल में क्या बोला जा रहा है, इनिशियली ये बॉडी क्या है, रेस्ट में है, ठीक है, अब बॉडी में क्या हो रहा है, एक तरीके से वेलोसिटी गेन होगी, एक एक्सेलरेशन होगा, ठीक है, अगर वेलोसिटी ज़ीरो है उसके बाद एक्सेलरेशन हो रहा है तो इसमें दो तरीके के एक्सेलरेशन होगा, एक होगा जो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होगा और एक एक्सेलरेशन जो होगा जो रेडियल एक्सेलरेशन होगा, ठीक है। हमको रेडियल एक्सेलरेशन का पता होता है क्या होता है, आर इंटू ओमेगा स्क्वायर होता है, और जो हमारा टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होता है वो क्या होता है, हमारा टेंजेंशियल एक्सेलरेशन जो टेंजेंट पे यहाँ पे जो वेलोसिटी चेंज होती है उसकी वजह से जो एक्सेलरेशन आता है उसको हम लोग टेंजेंशियल एक्सेलरेशन बोलते हैं, ठीक है। और जो हमारा ओवरऑल एक्सेलरेशन की हम लोग बात करें पूरे पार्टिकल के एक्सेलरेशन की, वो इक्वल होता है किसके, ई टी का स्क्वायर टेंजेंशियल एक्सेलरेशन प्लस जो रेडियल एक्सेलरेशन होता है उसके इक्वल होता है, ठीक है। ये हमारा होता है टोटल एक्सेलरेशन, ठीक। अभी बोला जा रहा है कि angle through which point eight metre per second square would have turn by the time to acceleration, ठीक है। देखो हमको बताना है कि वो एंगल बताना है जब हमारा जो एक्सेलरेशन है वो point eight metre per second square से कन्वर्ट हो जाए किसमें, वन मीटर पर सेकंड स्क्वायर में, ठीक है। मतलब कि हमारा ये टाइम बताना है जब हमारा टोटल एक्सेलरेशन क्या हो, टोटल एक्सेलरेशन हमारा one metre per second square हो, और हमारा देखो इनिशियल एक्सेलरेशन जो दिया गया है zero point eight metre per second square, ठीक है। तो इनिशियल एक्सेलरेशन जब बॉडी मूव नहीं कर रही होगी तो इनिशियली जब व्हेन क्या बोलेंगे हम लोग, जब when v equal to zero उस समय हमारा जो रेडियल एक्सेलरेशन होगा क्या होगा, जीरो होगा, कि बॉडी मूव ही नहीं कर रही है, उस टाइम पे जो टोटल एक्सेलरेशन होगा वो किसके टेंजेंशियल एक्सेलरेशन के इक्वल होगा, ठीक है। वो कितना दिया है, zero point eight metre per second का स्क्वायर। तो अगर हम लोगों को मान लीजिए कि किसी टाइम के बाद हम लोगों को थीटा डिस्प्लेस, मान लीजिए किसी टाइम के बाद हमारा जो इसमें डिस्प्लेस, मान लीजिए यहाँ से जाकर किसी टाइम के बाद मान लीजिए कि क्या थीटा डिस्प्लेसमेंट होता है, तो यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, हमारे पास यहाँ पे एक टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होगा प्लस एक हमारे यहाँ पे पास रेडियल एक्सेलरेशन होगा, ठीक है। तो हमारा वो थीटा डिस्टेंस मूव करने पे जो रेडियल एक्सेलरेशन होगा वो निकालने के लिए हमारा क्या होगा, उस थीटा पे one metre per second square acceleration हो जा रहा है, और हमको इस पर हमारा टेंजेंशियल एक्सेलरेशन तो फिक्स है, ठीक है, क्योंकि with speed increasing at constant rate, constant rate से मतलब कि टेंजेंशियल एक्सेलरेशन हमारा क्या फिक्स है, हमारा one metre per second square किसी थीटा, किसी मतलब कि कोई थीटा डिग्री है, थीटा डिग्री जब बॉडी मूव कर रही है, थीटा डिग्री यहाँ से जब बॉडी मूव कर रही है तो क्या हो रहा है, acceleration one metre per second square हो रहा है, तो हमको ये बताना है, ठीक है। तो यहाँ एक्सेलरेशन हो जाएगा कि ए का स्क्वायर इक्वल टू भी ए टी का स्क्वायर प्लस ए आर का स्क्वायर, ठीक है। तो ए स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर, ठीक है, इक्वल टू भी ए टी, ए टी हमको पता है क्या, जीरो पॉइंट एट का स्क्वायर प्लस ए आर का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से हमारा जो ए आर की वैल्यू आ जाएगी, इसको सॉल्व करेंगे, A R is equal to भी आ जाएगा zero point six metre per second square, ठीक है। अब हमारा ये रेडियल एक्सेलरेशन हो गया, हमको पता है हमारा जो रेडियल एक्सेलरेशन होता है किसके इक्वल होता है, आर इंटू ओमेगा स्क्वायर के, ठीक है। अच्छा, अभी हम लोग देखिए कि मान लीजिए कि हमारा जो बोला जा रहा है कि बॉडी इनिशियली क्या है, वी इक्वल टू जीरो है। वी इक्वल टू जीरो मतलब कि इनिशियली इसमें जो एंगुलर वेलोसिटी होगी वो क्या होगी, जीरो होगी, ठीक है। मान लीजिए कि किसी टाइम टी में जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो डिस्प्लेसमेंट क्या है, एस अगर हम लोग बात करें थीटा का डिस्प्लेसमेंट होता है, ये थीटा का डिस्प्लेसमेंट होता है, तो जो हमारा किसी टाइम पे फाइनल वेलोसिटी होगी वो कुछ होगी, तो उस समय पे हमारा मान लीजिए कि ओमेगा क्या कर रहा है, ओमेगा पहले ओमेगा जीरो था, अब थीटा डिग्री मूव करने पे कुछ ओमेगा जनरेट होता है, ठीक है। इसमें ओमेगा, तो हमको ये ओमेगा निकालते हैं क्या होगा, ठीक है। हमको फार्मूला पता है कि omega square equal to भी जीरो का स्क्वायर प्लस टू टू, अब ये देखो अल्फा, अल्फा हमारा क्या हो जाएगा, हमारा एंगुलर एक्सेलरेशन जो होता है वो हमारा अल्फा होगा, ठीक है। अल्फा इंटू एस, एस मतलब कि थीटा, यहाँ पे अल्फा इसलिए क्या होगा, यहाँ पे हमारा एंगुलर एक्सेलरेशन, ठीक है, एंगुलर एक्सेलरेशन, ठीक है। अच्छा देखिए एंगुलर एक्सेलरेशन किसकी वजह से आएगा, देखो हमारा जो रेडियल एक्सेलरेशन है ये तो हमारा क्या रेडियल क्या इसकी तरफ सेंटर की तरफ हमेशा लगता है, जो हमारा जो थीटा जनरेट हो रहा है वो किसकी वजह से, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन की वजह से, तो हमारा एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा क्या होगा, A T divided by R, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, हमारा ये एंगुलर एक्सेलरेशन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम वैल्यू सारे पुट करेंगे, तो क्या पुट करेंगे कोई भी वैल्यू, तो इसमें क्या हो जाएगा कि मान लीजिए कि ओमेगा स्क्वायर, ठीक है, equal to be two into A T by R into theta, ठीक है, तो ये हो जाएगा। अच्छा अभी यहाँ से देखिए कि ओमेगा स्क्वायर, ठीक है, तो हमको पता है कि V square equal to be U square plus two into A into S होता है, ठीक है। अब हम करेंगे ये हो जाएगा क्या, R into omega square equal to be two into A T into theta. हमको पता है कि आर ओमेगा स्क्वायर क्या होता है, R into omega square A R होता है। तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं क्या कि A R divided by two into A into T equal to हमारा थीटा हो जाएगा। तो theta equal to A R की वैल्यू क्या है, ए आर की value zero point six divided by two into zero point eight की वैल्यू क्या थी, जीरो पॉइंट एट, तो हो जाएगा क्या six divided by two into eight, तो थ्री फोर, तो थ्री बाई एट हमारा तो जो थीटा की वैल्यू होगी एंगुलर डिस्प्लेसमेंट जिसको हम लोग बोल सकते हैं वो थ्री बाई एट रेडियन के इक्वल होगी, ठीक है। ये हमारा थीटा का वैल्यू का थ्री बाई एट रेडियन, ठीक है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।